Sania Mirza किसी पहचान की मोहताज नहीं है। Sania Mirza सिर्फ एक एथलीट नहीं है, बल्कि Sania Mirza इंस्पिरेशन है उन लड़कियों के लिए जो स्पोर्ट्स के फील्ड में कुछ करना चाहती है। जिस वक्त लड़कियों का स्पोर्ट्स फील्ड में दूर दूर तक नामो निशान नहीं था, उस टाइम Sania Mirza टेनिस में अपना नाम कमा रही थी। अब तक हमने फीमेल एथलीट्स को हॉकी, क्रिकेट, रनिंग in सब चीज़ों में देखा था। टेनिस में इंडिया से लड़कियां बहुत कम ही आगे बढ़ी है और जिस लेवल पर Sania Mirza Indian women tennis को लेकर गई है, अपने शानदार गेम से उन्होंने इस लेवल को बहुत आगे बढ़ा दिया है। तो आज इस एपिसोड में हम Sania Mirza की लाइफ के बारे में ही बात करेंगे कि कैसे एक छोटी सी मिडिल क्लास फैमिली से आने के बावजूद आज Sania Mirza सबसे बड़ी टेनिस स्टार है इंडिया की। Sania Mirza का जन्म मुंबई की हैदराबादी फैमिली में हुआ। उनके पिता इमरान मिर्ज़ा खुद भी टेनिस प्लेयर थे। Sania Mirza की मदर का नाम है नसीमा। इसके अलावा उनकी एक बहन है अनम। Sania के कुछ साल मुंबई में बीते और उसके बाद उनका परिवार हैदराबाद शिफ्ट हो गया। उनके पिता जो एक टेनिस प्लेयर थे, उन्होंने आगे चलकर स्पोर्ट्स जर्नलिज्म शुरू किया और वो अपनी स्पोर्ट्स की एक मैगजीन भी चलाते थे जिसका नाम था स्पोर्ट्स कॉल। तो अब आपको ये समझाने की ज़रूरत नहीं है कि Sania Mirza स्पोर्ट्स फील्ड में क्यों आई। Sania Mirza की स्कूलिंग हैदराबाद से ही हुई और छः साल की उम्र से Sania Mirza ने टेनिस खेलना शुरू कर दिया। यानी कि जिस उम्र में बाकी लड़कियां गुड़िया से खेल रही थी, घर घर खेल रही थी, Sania Mirza उस टाइम रैकेट उठा चुकी थी और दे दनादन बॉल मार रही थी। शुरू से ही पिता उनके साथ रहे और पिता ने ही Sania Mirza को एक प्रोफेशनल टेनिस एथलीट बनाने में मदद की। शुरुआत हुई स्टेट लेवल से, फिर नेशनल लेवल से अलग अलग टूर्नामेंट Sania Mirza अटेंड करने लगी और 2003 के आसपास वो वक्त आया जब सभी तरफ Sania Mirza का नाम था। Sania Mirza अचानक से उभरी थी। Sania Mirza सभी टूर्नामेंट्स में हिस्सा ले रही थी और वो जीत रही थी। जिस गेम में Sania Mirza जाती वो गेम वन साइडेड हो जाता था, यानी कि पता होता था कि Sania ही जीतने वाली है। Sania Mirza अच्छा खेल रही थी, लेकिन इंटरनेशनल लेवल तक जाने के लिए Sania को थोड़ी और अच्छी ट्रेनिंग की ज़रूरत थी। पिता के पास पैसे नहीं थे, तब कई सारे ब्रांड से मदद ली गई। कहते हैं कि उस दौरान एडिडास ने Sania Mirza को स्पॉन्सर किया और Sania Mirza की अच्छी खासी ट्रेनिंग हो पाई। दो साल तक यूएस जाकर Sania Mirza ने टेनिस की ट्रेनिंग ली थी और फिर से वो इंडिया आ गई और यहाँ से Sania Mirza का प्रोफेशनल टेनिस करियर शुरू हुआ। Sania Mirza ने इंटरनेशनल टेनिस खेलना शुरू किया और वहाँ पर भी Sania ने इंडिया की फर्स्ट फीमेल टेनिस प्लेयर के कई खिताब अपने नाम किए। 2006-2007 वो वक्त था जब Sania Mirza सबसे टॉप गेम पर थी, अपने करियर के पीक पर थी।
बस टेनिस कोर्ट में Sania से नज़र ही नहीं हटती थी और Sania कब बहुत ज़्यादा popular, highest paid sports athlete हो गई ये पता ही नहीं चला। Sania जितनी पॉपुलर हो रही थी उतनी ही उनको लेकर कंट्रोवर्सीज भी होने लगी। एक टाइम ऐसा आया जब Sania के पहनावे पर लोगों ने सवाल खड़े कर दिए। वो एक टेनिस प्लेयर थी तो टेनिस प्लेयर की जो ड्रेस होती है वही पहनती थी, लेकिन कई बार लोगों ने कहा कि Sania बहुत छोटे कपड़े पहनती है, इन्हें ढंग के कपड़े पहनकर टेनिस खेलना चाहिए। लेकिन Sania Mirza ने ऐसी बातों पर कभी भी ध्यान नहीं दिया। बट 2008 में एक ऐसा वक्त आ गया जब Sania अपने स्टारडम के टॉप लेवल पर थी और तब Sania की एक बड़ी कंट्रोवर्सी खड़ी इसलिए हो गई थी कि Sania की एक फ़ोटो वायरल हो गई थी जिसमें वो बैठकर टेनिस देख रही थी, उनके पैर टेबल पर थे और पैरों के सामने तिरंगा था और तब Sania पर इल्ज़ाम लगा था कि उन्होंने तिरंगे का अपमान किया है। कंट्रोवर्सीज बढ़ती जा रही थी, Sania अपने आप को डिफेंड करती करती थक गई थी। उन्हें पता लग चुका था कि वो कितनी बड़ी स्टार है और इंडिया को कितनी जगह प्रेजेंट कर रही है। कहते हैं कि तब Sania ने ये तक कह दिया था कि वो अब इंडियन कॉम्पिटिशन्स के लिए खेलेगी ही नहीं, वो तंग आ गई है in कंट्रोवर्सीज से। एक तरफ गेम शानदार चल रहा था, दूसरी तरफ उनका ग्लैमर भी बहुत बढ़ रहा था और जैसे ही कोई स्पोर्ट्समैन, कोई स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी ग्लैमरस हो जाता है, उसका बॉलीवुड इंडस्ट्री में आना जाना शुरू हो जाता है। Sania Mirza के स्टार बनते ही बॉलीवुड इंडस्ट्री की पार्टीज से उन्हें न्योते आने लगे और यही वो टाइम आया जब एक पार्टी में एक कॉमन फ्रेंड ने उनकी मुलाकात करवाई shahid kapoor से। shahid kapoor का तब करीना कपूर से ब्रेकअप हुआ ही था, कमीने फिल्म वो कर रहे थे और इसी दौरान Sania से वो पहली मुलाकात में इन दोनों के बीच कुछ ऐसा हुआ कि इनकी मुलाकातें बढ़ती रही, बातें बढ़ती रही और मुलाकातों के साथ साथ अब ज़्यादा से ज़्यादा एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करना होता था। जब शाहिद मुंबई में शूट करते तो Sania मुंबई आ जाती शाहिद के साथ टाइम स्पेंड करने। और तो और एक टाइम ऐसा भी आया जब shahid kapoor की फिल्म कमीने की शूटिंग चल रही थी और shahid kapoor ने अपनी इस फिल्म की शूटिंग हैदराबाद में सिर्फ और सिर्फ इसलिए रखवाई क्योंकि वो Sania Mirza के साथ टाइम स्पेंड करना चाहते थे। Sania Mirza ना सिर्फ शाहिद के असिस्टेंट से उनका सीन, उनके डायलॉग्स देखती थी, बल्कि घंटों उनके साथ वैनिटी में बिताती भी थी। दोनों एक साथ एक फ्रेंड की पार्टी में थाईलैंड भी गए थे। इसके अलावा विंडसर शेरेटन hotel का किस्सा तो सबको पता है, जब खबर आई थी कि कैसे Sania Mirza और shahid kapoor एक साथ एक कमरे में क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं। शेरेटन hotel के वेटर ने ये बात मीडिया में लीक कर दी थी और तब सबको पता चला था कि Sania और शाहिद एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। लेकिन कुछ ही समय बाद इन दोनों के ब्रेकअप की खबरें आ गई और reason बताया गया कि shahid kapoor बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव थे Sania Mirza को लेकर, वो बहुत ज़्यादा सवाल पूछते थे, ध्यान रखते थे कहाँ हो कहाँ नहीं हो। इन सबसे परेशान होकर Sania ने शाहिद के साथ दूरियां बना ली।
यही वो टाइम था जब 2009 में Sania ने एक बार फिर से अपनी लाइफ को लेकर सबसे हैपनिंग खबर लोगों के बीच दी। उन्होंने अपनी सगाई की तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर कर दी और बताया कि उन्होंने अपने बचपन के दोस्त सोहराब मिर्ज़ा से शादी कर ली है। सोहराब भी एक बड़ी फैमिली से थे। Sania जैसे स्टार तो नहीं थे, लेकिन वो भी फॉरेन से पढ़ाई कर कर लौटे थे और उनके पिता का हैदराबाद में बेकरी का बड़ा बिजनेस था। दोनों के पारिवारिक रिश्ते भी अच्छे थे। सोहराब से Sania शादी करने वाली है, इस तरह की खबरें चलने लगी, लेकिन इसी बीच Sania Mirza ने दूसरा झटका तब दिया जब उन्होंने सोहराब से सगाई छोड़ दी। ये सगाई कुछ ही महीनों तक रही, छः महीनों के अंदर ये सगाई टूट भी गई और फिर Sania ने बताया कि वो पाकिस्तानी क्रिकेटर Shoaib मलिक से शादी कर रही है, वो उनसे प्यार करती है और उन्हीं के साथ उन्होंने सगाई भी कर ली है। यहाँ से Sania की लाइफ में एक बड़ा बदलाव आया था। जिस Sania Mirza को लोग टेनिस स्टार, हमारी इंडिया की बेटी मान रहे थे, उस Sania Mirza को अब पाकिस्तानी बहू के ताने भी सुनने पड़े थे और यहाँ से कह सकते हैं कि Sania की इमेज काफ़ी डैमेज हुई। लेकिन Sania ने परफॉर्म करना नहीं छोड़ा, वो परफॉर्म करती रही, वो इंडिया के लिए ट्रॉफीज जीतती रही। प्रॉब्लम तब आई जब 2012 में Sania Mirza की शादी हुई और तब लोगों के मन में ये एक बड़ा सवाल था कि Sania शादी के बाद पाकिस्तान के लिए खेलेगी या इंडिया के लिए खेलेगी। Sania ने अपने सभी फैंस को निराश नहीं किया। उन्होंने कहा कि वो इंडिया के लिए ही खेलती आई है और आगे भी इंडिया के लिए ही खेलेगी, वो पाकिस्तान तो शिफ्ट भी नहीं हो रही है। हाँ, उनके पति पाकिस्तानी हैं, लेकिन शादी के बाद वो दुबई ही सेटल हो रही है और वो हमेशा इंडिया के लिए ही खेलेगी। Sania Mirza इंडिया की टेनिस आइकन है। जो कुछ टेनिस को उन्होंने दिया है उससे इंडिया की विमेन टेनिस की हिस्ट्री लिखी जाएगी और उन्होंने बहुत सारे रिकॉर्ड्स बनाए हैं जिसे आने वाली जनरेशन को तोड़ने हैं। अभी Sania Mirza सुर्खियों में इसलिए बनी हुई है क्योंकि Shoaib मलिक के साथ उनकी शादी जो है ख़तरे में बताई जा रही है और कहा जा रहा है कि दोनों ही सेपरेटली रह रहे हैं। According to Pakistan media reports, Shoaib Malik की टीम के मैनेजर ने ये कंफर्म किया है कि Sania और Shoaib दोनों अलग रह रहे हैं, वो सेपरेट हो चुके हैं। ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ये कंफर्म है कि दोनों अलग हो चुके हैं। Sania Mirza भी पिछले कुछ समय से सोशल मीडिया पर पोस्ट डाल रही थी जिसमें वो बता रही थी कि टूटे हुए दिल कहाँ जाते हैं और उन्होंने अपने बेटे के साथ एक इमोशनल फ़ोटो शेयर की जिसमें उन्होंने बताया कि कैसे मुश्किल मोमेंट्स भी उनका बेटा जो है उनके लिए अच्छे और हैप्पी में बदल देता है। ये पोस्ट अपने आप में कंफर्म करती है कि Sania और Shoaib के बीच कुछ तो गड़बड़ है। कहा जा रहा है कि Shoaib और Sania अलग इसलिए हुए क्योंकि Shoaib ने Sania को चीट किया। Shoaib ने कुछ समय पहले एक पाकिस्तानी मॉडल के साथ में फ़ोटोशूट किया था, इंटीमेट फ़ोटोशूट, और उसी मॉडल के साथ धोखा दिया है Sania Mirza को Shoaib ने और इसीलिए ये दोनों अलग हुए हैं। खैर, अभी तक Sania और Shoaib की तरफ से इस मामले में ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आया है।